नमस्कार, मैं हूँ गीतिका पांडे और आप देख रहे हैं मध्य प्रदेश का number one news channel clean news MP. चलिए देखते हैं मध्य प्रदेश की सभी शाम तक की मुख्य खबरें फटाफट अंदाज में। शिवराज कैबिनेट के 10 बड़े फैसले, नई योजना को मंजूरी। मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में आज CM शिवराज सिंह चौहान की अध्यक्षता में कैबिनेट बैठक संपन्न हुई। इसमें एक दर्जन प्रस्तावों पर चर्चा के बाद मुहर लगाई। आज मंगलवार को मंत्रालय में हुई इस कैबिनेट बैठक में कई अहम निर्णय लिए गए। बैठक की ब्रीफिंग करते हुए गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने बताया कि कैबिनेट में 2 फरवरी को दिल्ली में बने नए मध्य प्रदेश भवन का लोकार्पण होगा। सभी मंत्री दिल्ली में रहेंगे। उस दिन मंत्रिमंडल की बैठक भी दिल्ली में होगी। MP में विधायकों के वेतन भत्ते को बढ़ाने की तैयारी। मध्य प्रदेश में सात साल बाद MLAs के वेतन भत्ते को बढ़ाने की तैयारी की गई है। अब उन्हें एक लाख दस हजार रुपए के बजाय एक लाख पचास हजार रुपए करने की तैयारी की गई। दरअसल उनके वेतन में चालीस हजार तक की वृद्धि देखने को मिल सकती है। इसके लिए राज्य सरकार के द्वारा अन्य राज्यों से जानकारी मंगाई गई है। वेतन भत्ते और पेंशन पुनरीक्षण के लिए गठित समिति इस पर जल्द ही फैसला करेगी। कांग्रेस का DNA ही पाकिस्तान परस्त, दिग्विजय सिंह के बयान पर भड़के CM शिवराज। राज्यसभा सांसद दिग्विजय सिंह के सर्जिकल स्ट्राइक पर दिए गए बयान को लेकर सियासी बवाल थमने का नाम नहीं ले रहा। CM शिवराज सिंह चौहान ने इस मामले पर हमला बोलते हुए कहा कि कांग्रेस के DNA ही पाकिस्तान परस्ती का है। उन्होंने कहा कि भारत जोड़ो यात्रा में राहुल गांधी के साथ चलते हुए उन्होंने ये बात कही और मैं राहुल जी से ये जवाब मांगता हूं कि वे कैसी यात्रा कर रहे हैं जिसमें टुकड़े टुकड़े गैंग साथ चल रहा है। वो सेना का मनोबल गिरा रहे हैं और ये कांग्रेस का बड़ा अपराध है। MP के सत्तर हजार बिजलीकर्मी स्ट्राइक पर। मध्य प्रदेश के सत्तर हजार से ज्यादा बिजलीकर्मी मंगलवार से हड़ताल पर चले गए। United Forum for Power Employees and Engineers के बैनर तले उन्होंने कामों का बहिष्कार कर दिया। वे ना तो लाइन फॉल्ट सुधार रहे हैं और ना ही बिजली कनेक्शन दे रहे हैं। ऐसे में आम लोगों के सामने मुश्किलें बढ़ जाएंगी। आज सुबह ग्यारह बजे से भोपाल के गोविंदपुरा में धरना भी दिया जा रहा है। आउटसोर्स कर्मचारी पहले ही हड़ताल पर चल रहे हैं, जिसका समर्थन यूनाइटेड फोरम कर चुका है। MP के ग्वालियर चंबल में आज बारिश, घने कोहरे का असर भी दिखेगा। मध्य प्रदेश के ग्वालियर और चंबल के शहरों में मंगलवार को बारिश हो सकती है। मौसम वैज्ञानिकों ने कहीं-कहीं हल्की बारिश की संभावना जताई। छतरपुर, टीकमगढ़, निवाड़ी के साथ मालवा के शाजापुर, आगर, मंदसौर, नीमच में भी बूंदाबांदी हो सकती है। पिछले तीन दिन से प्रदेश के कई शहरों में हल्की बारिश हो रही है। खासकर सतना, रीवा, पुना, दतिया, छतरपुर, पन्ना में भीग रहे हैं। जुलाई के महीने में आएगा राज्य सरकार का नया जहाज, एक सौ चौरासी करोड़ में खरीदेंगे। राज्य सरकार का नया जहाज विधानसभा चुनाव के पहले जुलाई में आ जाएगा। ये जहाज एक सौ चौरासी करोड़ रुपए में अमेरिका की टेक्सट्रॉन एविएशन से खरीदा जा रहा है। ये जहाज 2020 में खरीदे गए टर्बोप्रॉप सुपर किंग 250, जो ग्वालियर में दुर्घटनाग्रस्त हो गया था और जो पैंसठ करोड़ रुपए में खरीदा था, इससे तीन गुना महंगा होगा। नया जहाज प्रदेश में सिर्फ भोपाल, इंदौर, ग्वालियर, जबलपुर और खजुराहो ही में उतर पाएगा।
नवोदय में प्रवेश की अंतिम तारीख घोषित, इकतीस जनवरी तक किए जा सकेंगे आवेदन। नवोदय विद्यालय में प्रवेश के लिए प्रक्रिया शुरू हो गई। इसके लिए आवेदन की तारीख इकतीस जनवरी तय की गई। इसके लिए ली जाने वाली परीक्षा की तारीख भी घोषित कर दी गई। जवाहर नवोदय विद्यालय की कक्षा छठवीं की प्रवेश परीक्षा सत्र 2023 के लिए ऑनलाइन आवेदन का पोर्टल खुल चुका है। जिले के कक्षा पांचवी में अध्ययनरत समस्त विद्यार्थी जाकर इस प्रवेश परीक्षा के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। ऑनलाइन आवेदन की अंतिम तिथि 31 जनवरी 2023 है। शिवराज कैबिनेट की बैठक में अनेक अहम फैसले, अब हेलमेट न लगाने पर तीन सौ रुपए जुर्माना। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की अध्यक्षता में आज कैबिनेट की बैठक हुई। बैठक में बिना हेलमेट वाहन चलाने पर अर्थदंड ढाई सौ रुपए से बढ़ाकर तीन सौ रुपए करने के प्रस्ताव को मंजूरी दी गई। साथ ही सीट बेल्ट न लगाकर वाहन चलाने पर पांच सौ रुपए जुर्माना लगेगा। आपातकालीन वाहनों को गुजरने के लिए रास्ता देने में असफल रहने पर पहली बार अर्थदंड का प्रावधान किया गया है। MP में विधानसभा चुनाव से पहले आखिरी टेस्ट का संदेश, उन्नीस निकायों में ग्यारह बीजेपी, आठ पर कांग्रेस जीती। मध्य प्रदेश में विधानसभा चुनाव को अब बमुश्किल दस महीने बचे हैं। इससे पहले प्रदेश के उन्नीस नगरीय निकायों में हुए चुनाव मिशन 2023 का आखिरी टेस्ट माना जा रहा है। निकायों की संख्या भले ही कम थी, लेकिन संदेश बड़ा निकला। उन्नीस नगरीय निकायों में ग्यारह पर भाजपा और आठ पर कांग्रेस जीती। दोनों में महज तीन का अंतर रहा। बागेश्वर धाम के धीरेन्द्र शास्त्री को हत्या की धमकी। बागेश्वर धाम के पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री को परिवार सहित जान से मारने की धमकी मिली। धमकी अमर सिंह नाम के व्यक्ति ने उनके चचेरे भाई को फोन पर दी। उसने कहा, धीरेन्द्र शास्त्री के परिवार सहित तेरहवीं की तैयारी कर लो। बमीठा पुलिस ने एफआईआर दर्ज कर ली है। एसपी ने कहा कि ऐसी आशंका है कि धमकी देने वाले ने किसी और के नाम से फोन किया है। मामले की जांच के लिए 25 लोगों की एसआईटी गठित की। इसमें अनुविभागीय अधिकारी भी शामिल हैं। बागेश्वर धाम की सुरक्षा व्यवस्था बढ़ा दी गई है।
तो ये थी शाम तक की मुख्य खबरें। रोजाना ऐसे ही मध्य प्रदेश से अपडेट रहने के लिए Clean News MP को अभी सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।